ओम श्री परमात्मा ने नमः। ये देखिए आप कैसे मैं आपको दिखाती रहती हूँ ना घर में विभिन्न नज़ारे। आज मैं आपको बंदरों का नज़ारा दिखा रही हूँ, ये देखिए। और मैंने जो मक्की बोई थी, इन्होंने खूब पार्टी की है। मैंने अपनी एक पिछली वीडियो में कहा था कि कितनी धमा चौकड़ी यहाँ पे चिड़िया, गिलहरियाँ। वो देखिए, वो उधर करा है उसने कुछ। हाँ मक्की तोड़ रहा है। ये क्या कर रहे हाल? अभी बैठ के खा रहा था यहाँ पे, लेकिन कहाँ है तुम्हारे साथी? हम्म? कहाँ है बड़े भैया? इनमें क्या मिलेगा? फूलों में क्या मिलेगा? अलमांडा के फूल को तोड़ रहे रस चूस रहे वो आज एक नई बात पता लगी। हेलो गुड आफ्टरनून हाँ। अब एक और आएगा।
ये पीछे से
कहीं मेरे पीछे से ना आ जाए।
वो देखो देखो आ गया इधर आ जाओ।
कहाँ है? कहाँ है? ये आया। ये आए मोटे वाले बड़े भैया। सब आम वगैरह जो थोड़े से थे बस वो दशहरे आम। कोई बात नहीं, इन्हें भी इंजॉय करने का हक है। वो एक अमरूद के पेड़ के पीछे वहाँ से उतरा है। ओम श्री परमात्मा ने नमः। आप सभी को मेरा प्यार भरा, आदर भरा और स्नेह भरा सादर प्रणाम। अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर आज फिर बंदर आए थे और उन्होंने खूब मौज मस्ती की और एकदम जल्दी से हो नहीं पाते ना। छोटी सी मैंने एक क्लिप बनाई और मैं वो इस वाली वीडियो के साथ अभी ऐड करके अभी डाउनलोड करूँगी उसे। और मुझे बहुत हँसी आ रही है क्योंकि ये जो मैंने है ना, देख रहे हैं, लगे हैं, देखिए अभी तो ये बेबी कॉर्न है, मक्की लगी थी। और मेरी एक वीडियो में मेरी एक यूट्यूब सिस्टर्स हैं दो, उनका चैनल है बहुत अच्छा जो मैं देखती रहती हूँ। और उन्होंने मुझे कहा था कि हमारे यहाँ तो ये बहुत ही खरीदने पड़ते हैं, गार्डन का किराया देना पड़ता है, तब हम बना सकते हैं गार्डन। और हम ज़रूर आएँगे इंडिया और तब खाएँगे। उन्होंने क्योंकि किसी वीडियो में देखा था यूँ लगे हुए, तब खाएँगे। और मैंने सोचा था कि उनके लिए बनाऊँगी मैं एक स्पेशल वीडियो, है ना। उनके चैनल का नाम है टू गर्ल्स वन मकबैंग। तो लेकिन बंदरों ने अपनी मौज मस्ती कर ली। खैर, कहते हैं ना कि सबको हक है जीने का, और ये कहाँ जाएँगे फिर। एक बार तो मुझे एक पल के लिए हुआ था कि अरे ये क्या कर दिया इन्होंने, लेकिन फिर मुझे हमारे देहरादून के उत्तराखंड में महंत इंद्रेश चरण दास जी थे एक, और अब तो वो नहीं हैं, उन्होंने बहुत योगदान दिया है शिक्षा जगत में, क्योंकि वो बहुत गरीब परिवार से थे और फीस भी नहीं दे सकते थे। अब कहेंगे अब ये मैं कहाँ से कहाँ चली गई, लेकिन वो बात फिर यहीं आएगी इसी बात पे, तो उनका थोड़ा परिचय देना भी ज़रूरी है। झंडे जी महाराज यहाँ पे एक बहुत माने जाते हैं, जो पंजाब के बहुत लोग उन्हें मानते हैं। बहुत अलग कथा है उसकी, मैं आपको बताऊंगी। और झंडे जी चढ़ते हैं मतलब वहाँ पे हर वर्ष में एक बार। तो वो जो महंत जी हमारे थे परम पूज्य, तो उन्होंने शिक्षा के जगत में बहुत योगदान दिया। और वो अपनी छोटी छोटी बातें बताते थे कि एक बार क्या हुआ, उनका जो बहुत बड़ा एक महल जैसा है उनका गुरुद्वारा, वहाँ पर उनका एक वो आया माली, और उसने कहा कि बच्चे छोटे छोटे कच्चे कच्चे महंत जी तोड़ के आम खा रहे हैं और मान नहीं रहे। तो उन्होंने बोला उससे कि तू ये बता, तूने खाने हैं ये कच्चे आम, तूने खाने हैं? तो कहने लगा नहीं मैं तो खा नहीं सकता, या अमरूद जो भी चीज़ें खा रहे थे। तो उन्होंने कहा बस जब ना तो तूने खाने हैं ना ये मैंने खाने हैं, तो ये बच्चों को जो आनंद आ रहा है उन्होंने करने तो मौज मस्ती। तो मैंने भी एक पल के लिए तो लगा, लेकिन फिर सोचा वाकई मैंने खानी है ये इतनी, ये माली भैया ने शौक से लगा दी थी। ये देखिए, ये देखिए। और मैंने ये वाले इसलिए नहीं हटाई थी कि मैंने सोचा तो इनकी वीडियो ज़रूर बनाऊंगी आपको, देखिए। लेकिन आज इन्होंने फिर मचाई है धमा चौकड़ी, ये देखिए सब कैसे तोड़ दिए। और मैं फिर बहुत, मेरा मन बहुत प्रफुल्लित हुआ, मैं खुश हुई हूँ कि अगर मैंने इनसे भी बोला, बल्कि जिस दिन आए थे मुझे याद है बुधवार था, और मैंने अपने पति श्री से बोला कि बहुत अच्छी बात है हनुमान जी आए हैं खाने के लिए। वो कहने लगे आज बुधवार है, तो मैंने कहा नहीं आ सकते हैं बुधवार को भी। वो देखिए फिर चढ़ा है वो आम के पेड़ पे, वो चढ़े हैं देखिए। आप सोचेंगे ना शायद कि मैं ये बना रही होंगी, पता नहीं कब की क्लिप होगी क्या होगी। वो देखिए वो बैठा है, मुझे धूप में इतना दिख नहीं रहा कि ठीक से आ रही है कि नहीं क्लिप। एक और है, डर भी लगता है। ये देखिए ये बैठे हैं।
तो इन्हें आनंद आ रहा है तो आए आनंद, क्या कर सकते हाँ। और बस ऐसी ज़िंदगी जो है वो इंसान की गुजर जाती कि अगर हम छोटी छोटी बातों को हम सोचेंगे कि हम उसे, उसमें भी आनंद ढूँढने की कोशिश करें तो वही बात हमें आनंदित करेगी। अगर मैं सोचूँगी, अरे ये मक्की खा ली और ये हो गया और नुकसान हो गया तो उसी में हम बहुत दुखी हो जाएँगे, जबकि खानी तो मैंने भी नहीं आई है। अगर ये पूरी ठीक से लगती, बड़ी होती तो मैं क्या करती, ये बांटती कहीं इन मक्कियों को। और यहाँ पे भी बस तीन आम लगे थे, इस बार दो इन्होंने उस दिन तोड़ दिए थे, एक रह गया था, वो भी तोड़ दिया। कोई बात नहीं, अब मैं अपने शब्दों को यही विराम दूँगी, फिर मिलूँगी आपसे कोई ऐसी अच्छी सी बात जो मेरे दिल को छू जाए। इसीलिए आपसे भी मैं जाते जाते फिर ये कहना चाहूँगी कि अगर कभी कुछ ऐसी घटनाएँ होती हैं तो उसमें आनंदित हो होइए आपकी और सोचिए कि वो उसकी किस्मत का था, है ना? किस्मत को कोई नहीं रोक सकता। धन्यवाद।